बहुत टाइम से सुन रहे हैं कि कैसे gadar 2 और ओ माय गॉड 2 में बड़ा क्लैश होने वाला है। दोनों फिल्में एक टाइम पर बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होने वाली है। सनी पाजी जीतेंगे या Akshay पाजी, ये सारी चर्चा चल रही है। लेकिन अब फाइनली sunny deol ने इस बिग क्लैश पर चुप्पी तोड़ी है और जो कुछ उन्होंने बोला है उससे उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि तुम्हें ओ माय गॉड को जिससे कंपेयर करना है करो, बट gadar 2 को किसी भी फिल्म से कंपेयर मत करो। sunny deol ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में इस बिग क्लैश पर खुलासा करते हुए कहा है, मुझे ये समझ नहीं आता कि लोग फिल्मों की तुलना क्यों करते हैं। gadar 2 अलग फिल्म है और बाकी फिल्म अलग है। अच्छी फिल्मों की तुलना किसी से भी नहीं की जा सकती है। sunny deol ने अपनी बात गदर फिल्म का एग्जाम्पल देते हुए समझाई। उन्होंने कहा कि जब गदर फिल्म आई थी तो उसके गाने और फिल्म के कुछ फुटेजेस देखकर लोगों ने कहा था ये पुराने जमाने टाइप की फिल्म है, ये फिल्म बहुत स्लो है, और उसके सामने ही रिलीज होने वाली Lagaan फिल्म की लोगों ने तारीफ की थी और Lagaan के लिए कहा था ये क्लासिक फिल्म है, लेकिन गदर ने Lagaan से ज्यादा कमाई की थी। उन्होंने कहा कि गदर फिल्म को तो इस हद तक लोगों ने नेगेटिव करने की कोशिश की कि एक अवार्ड फंक्शन में इस फिल्म पर एक स्पूफ भी बनाया गया था। मेरी दूसरी फिल्में भी इसी तरह से रिलीज हुई है, जैसे कि घायल और दिल साथ में रिलीज हुई थी। लेकिन आप फिल्मों की तुलना करना बंद कीजिए, मेरी फिल्म अलग तरह की फिल्म थी। फाइनली sunny deol ने कहा, मैं बस यही कहना चाहता हूं कि मेरी फिल्म ज्यादा अच्छी होती है, फिर भी आप उसकी तुलना करते हैं, अच्छी फिल्मों की तुलना नहीं की जाती है। तो कुल मिलाकर sunny deol ने बातों ही बातों में कह दिया कि gadar 2 जो है वो एक अलग तरह की फिल्म है, वो एक अच्छी फिल्म है और उसको ओ माय गॉड 2 से कंपेयर नहीं करना चाहिए। उन्हें इस कंपैरिजन से काफी प्रॉब्लम है। आपको क्या लगता है इन दोनों फिल्मों में से बॉक्स ऑफिस पर कौन सी फिल्म गदर मचाएगी और आप कौन सी फिल्म देखने जाएंगे?